हेलो my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग For Loop की प्रैक्टिस सीरीज़ फाइव में है, जिसमें हमने कुछ पांच क्वेश्चंस को लिया है और हम उनको सॉल्व करके देखेंगे कि For Loop के ये वाले प्रोग्राम्स कैसे बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। सबसे पहला क्वेश्चन है program to print letters from A to Z using for loop. Question में बोल रहा है कि आपको एक से लेके जेड तक के सारे जो अल्फ़ाबेट हैं वो डिस्प्ले करने हैं For Loop का यूज़ करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे एक लूप से अल्फ़ाबेट्स प्रिंट करवा सकते हैं। वैसे तो हम लोग लूप को नंबर में चलाते हैं, पर हमें यहाँ पर लूप को चला के उससे ए से लेके जेड तक की ए बी सी डी को प्रिंट करना है। तो चलिए देखते हैं कि ऐसा कैसे कर पाते हैं। तो इसके लिए आपको थोड़ी सी एक जानकारी होनी चाहिए, वो है एस्काई कोड के बारे में कि किस लेटर का एस्काई कोड क्या होता है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर लिख कर बताते हैं। अगर हम बात करें कैपिटल ए से लेकर कैपिटल जेड की, तो इनके जो एस्काई कोड हैं वो होते हैं 65 से लेकर 90 तक। अगर हम ऐसे ही बात करें स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक के बारे में, तो इनके जो एस्काई कोड होते हैं वो होते हैं 97 से 122 तक। तो इस तरीके से ये इनके एस्काई कोड हैं। हमें इस क्वेश्चन में इनकी ज़रूरत पड़ने वाली है, तो हमें ये पता होनी चाहिए। तो capital A to Z 65 to 90, small A to Z 97 to 122। चलिए इनको भी हम अभी लिखा रहने देते हैं, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा उसके बाद इन्हें हटा देंगे। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। तो जो पहला क्वेश्चन है उसमें कैपिटल ए से कैपिटल जेड तक के सारे अल्फ़ाबेट्स को डिस्प्ले करना है आंसर के रूप में, और वो भी For Loop का यूज़ करके। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जो For Loop चलाएंगे उसको फॉर आई इन रेंज उसको नंबर में ही चला देते हैं। और कहाँ से कहाँ तक चलाएं, तो इसको हम चला देते हैं 65 से लेकर के 90 तक चलाना है, तो हम 91 तक चलाएंगे क्योंकि हमें एक एक्स्ट्रा चलाना पड़ता है, और हमने यहाँ पे कॉलन साइन दे दिया। अब बात यह है कि अगर हमने प्रिंट आई कर दिया तो प्रिंट आई करने से क्या होने वाला है, वो 65 से लेकर 90 तक की काउंटिंग प्रिंट करने वाला है। तो चलिए देख भी लेते हैं फटाक से इसको जल्दी से। हमने तो एंटर किया तो यहाँ पर देखिए ये 65 से लेकर 90 तक की यहाँ पर काउंटिंग प्रिंट हो गई, लेकिन हमें ये नहीं करना था, हमें अल्फ़ाबेट्स प्रिंट करने थे। तो Python में एक फंक्शन होता है सी एच आर। ये फंक्शन क्या करता है, इस फंक्शन के अंदर आप जो भी नंबर डालोगे तो उस नंबर में जो लेटर होगा, अल्फ़ाबेट होगा, वो डिस्प्ले हो जाता है। तो हमने यहाँ पे सी एच आर आई कर दिया, तो हमें पता है ये लूप चलेगा आई से, और आई की जो वैल्यू है वो 65, 66, 67 होगा, जो कि कैपिटल ए से जेड के एस्काई कोड हैं। तो जब हम यहाँ पे सी एच आर आई लिख देंगे तो वो आई बार बार लूप के चलते कन्वर्ट करेगा इस आई को कैरेक्टर में। सी एच आर एक फंक्शन है जो न्यूमेरिक वैल्यू से कैरेक्टर में चेंज कर लेता है।
तो ये फंक्शन बार बार उसको करेक्टर में चेंज करता जाएगा और ये डिस्प्ले करता जाएगा प्रिंट फंक्शन। तो हम लोग एफ फाइव प्रेस करके इसको रन करेंगे तो हम देखेंगे अब की बार हमारे ए से लेके जेड तक की जो ए बी सी डी है वो प्रिंट हो चुकी है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा जो है वो कंप्लीट हो गया। आपको समझ में आ भी गया होगा। यहाँ पर बस ये <clears throat> एक सी एच आर फंक्शन है जिसके बारे में हमें थोड़ा सा समझना होगा, बाकी सब कुछ आसान है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है program to print letters from Z to A using for loop. इस वाले में भी सेम सेम है, बस थोड़ा सा अंतर ये है कि इसमें स्मॉल जेड से स्मॉल ए की तरफ जाना है, यानी कि रिवर्स लूप चलाना पड़ेगा तभी ये पॉसिबल होगा। तो इनके भी हमें एस्काई कोड पता होने चाहिए, तो यहाँ पर हमने लिख दिए हैं small A to Z ninety seven to one twenty two. तो हम क्या करेंगे, चूँकि हमें रिवर्स लूप चलाना पड़ेगा सो हम इसको स्टार्ट करेंगे वन ट्वेंटी टू पे और ख़त्म करेंगे 97 पे। लेकिन आपको पता है कि वो एक कम चलता है, सो हम इसको ख़त्म करेंगे 96 पे ताकि ये 97 तक चल सके। और आपको ये भी मैंने बहुत पहले For Loop के सीरीज़ में बताया है, For Loop जिसमें समझाया था, जिस, जिस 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 वीडियो में हमने For Loop के बारे में बताया था उसमें हमने आपको बताया है कि रिवर्स लूप करते समय हमें एक चीज़ एक्स्ट्रा करनी पड़ती है और वो ये है कि कॉमा लगा के यहाँ पर इस तरीके से माइनस वन देना पड़ता है, तब जाके हमारा जो लूप है वो रिवर्स में चल पाता है। तो हमने यहाँ पर वन ट्वेंटी टू से लेकर नाइन्टी सिक्स तक चला दिया रिवर्स लूप, ताकि हमें रिवर्स में नंबर्स मिलें और हम रिवर्स में ए बी सी डी को डिस्प्ले करा सकें। तो यहाँ पर हम सी एच आर फंक्शन का यूज़ करते रहेंगे क्योंकि हमें यहाँ पर भी न्यूमेरिक वैल्यू नहीं चाहिए, हमें चाहिए अल्फ़ाबेट्स के बेसिस पर। तो हमने सी एच आर फंक्शन को यहाँ लगे रहने देते हैं। अब इस प्रोग्राम को हम लोग रन कराते हैं तो हम लोग एफ फाइव प्रेस करेंगे, जैसे ही हम एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि स्मॉल जेड से लेके स्मॉल ए तक के सारे अल्फ़ाबेट सीक्वेंस से डिस्प्ले हो गए। ओके, तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हुआ, आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा हुआ है program to print letters and their ASCII codes from A to Z using for loop. इस वाले क्वेश्चन में बोल रहा है कि हमें इस प्रोग्राम से ए से लेके जेड तक के लेटर भी चाहिए और उनके जो एस्काई कोड है उनको भी हमें आउटपुट के रूप में देखना है वन बाई वन कि किसका क्या एस्काई कोड होता है। ओके, तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चूँकि हमें पता है कैपिटल ए से कैपिटल जेड का जो स्काई कोड होता है वो 65 टू 90 होता है, तो सबसे पहले हम अपना जो लूप है वो 65 से लेके 90 तक चला देते हैं। तो हमने यहाँ पे चलाया 65 कॉमा नाइन्टी वन क्योंकि एक एक्स्ट्रा चलाना पड़ता है, तो हमने इसको 91 तक चला दिया। अब हमें क्या करना है, हमें नंबर्स एस्काई कोड भी चाहिए और उसका अल्फ़ाबेट भी चाहिए। तो C H R function alphabet दे सकता है, आई का यहाँ पर वो कन्वर्ट करता रहेगा। और इसके बाजू में अगर हमें इसका स्काई कोड भी चाहिए तो हम कॉमा लगा के थोड़ा सा स्पेस मेंटेन करेंगे और उसके बाद कॉमा लगा के हम यहाँ पे जो है वो आई लिख देते हैं, जिससे आई के पास न्यूमेरिक वैल्यू है और वो एस्काई कोड भी है और वो डिस्प्ले हो जाए। तो हमने कुछ इस तरीके से लिख दिया। अब इसको हम लोग रन करेंगे तो हम देखेंगे कि क्वेश्चन के आंसर के रूप में हमें ए बी सी डी और उसके साथ साथ उनका जो एस्काई कोड है वो भी आ रहा है। अगर हम चाहते हैं कि हमें यहाँ पर आउटपुट में एक हेडिंग भी मिले जिसमें लिखा हो लेटर और यहाँ पर लिखा हो स्काई, तो ऐसा करने के लिए हम For Loop से पहले एक लाइन ऐड कर देंगे, प्रिंट स्टेटमेंट लगा देंगे जिसमें हम लोग एक मैसेज प्रिंट कर देंगे। सबसे पहले हमने लेटर प्रिंट किए हैं तो हम लिख देंगे लेटर और थोड़ा स्पेस देके हम लिख देते हैं यहाँ पे एस्काई, तो A S C I I, कुछ इस तरीके से हमने डबल कोट्स क्लोज़ किया और ब्रैकेट क्लोज़ किया तो हम देखेंगे कि ये यहाँ पे डिस्प्ले कर देगा। चलिए हम इसको फिर से रन करते हैं। हमने एफ आई प्रेस किया, ओहो <clears throat> यहाँ पर एस्काई को वो कुछ कीवर्ड की तरह ट्रीट कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, इसको कैपिटल में डालने की कोशिश करते हैं, शायद ये ले। ओके, तो अभी इसको ये स्ट्रिंग समझ ले रहा है, तो अभी अब एरर नहीं आएगी हमारी। तो हम लोग एफ आई प्रेस करेंगे और ओ अभी भी आ गया। चलिए कोई बात नहीं। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे स्काई के बाद एक और वर्ड जोड़ देते हैं, स्काई कोड। तो चलिए अब चलाते हैं। ओहो, यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रही है वो इससे कनेक्टेड नहीं है। ओके, तो हम देखिए क्या करेंगे, हमें एक तो अगर हमें ऊपर एक मैसेज चाहिए जिसमें लिखा हो अल्फ़ाबेट्स यानी कि करेक्ट लेटर और उसका स्काई, तो हम क्या करेंगे, उसके लिए यहाँ पे प्रिंट लगाएंगे और प्रिंट के ब्रैकेट में डबल कोट्स में लिख देंगे। पहले हमें लेटर चाहिए तो हम लिख देते हैं लेटर और थोड़ा सा स्पेस दे के हम लिख देते हैं यहाँ पे एस्काई, तो A S C I I, और इसको डबल कोट्स में क्लोज़ करेंगे और यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज़ कर देंगे। तो हम लोग अब फिर से एफ आई प्रेस करेंगे और हम देखेंगे कि यहाँ पर ए बी सी डी और सब कुछ वैसे ही आ रहा है, बस यहाँ पर ये लेटर और एस्काई कोड यहाँ पर आ गया और ये हेडिंग के रूप में हमें मिल गया। अभी थोड़ा सा लेटर इधर उधर लग रहा है तो हमें या तो ये खिसकाने पड़ेंगे स्काई कोड्स, तो ये उसी सीध में आ जाएगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पर स्लैश टी नहीं दिया तो हम एक काम करते हैं, स्लैश टी से स्पेस को मेंटेन करते हैं ताकि वो अच्छे से हमें डिस्प्ले करके दे सकें। चलिए देखते हैं कुछ अंतर आया कि नहीं। ओके, तो यहाँ पर अभी ये सही लग रहा है, ये लेटर्स हो गए और ये उनके स्काई कोड हो गए। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर जो थर्ड था उसको कंप्लीट किया। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें कैसे करना पड़ेगा। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फोर में बोला है program to find the sum of all integers greater than hundred and less than two hundred that are divisible by eight. तो क्वेश्चन में बोल रहा है कि आपको सौ से लेके दो सौ तक के बीच में उन सारे नंबर्स का सम करना है जो एट से डिविजिबल हों और आपको For Loop का यूज़ करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। <clears throat> तो क्वेश्चन में बोला है कि हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड तक के सारे नंबर्स का सम करना है वो जो एट से डिविजिबल हो। तो यहाँ से हमें एक चीज़ पता चलती है कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा जो सौ से लेके दो सौ तक चल रहा हो। तो हम चला देंगे फॉर आई इन रेंज और उसके ब्रैकेट में लिखेंगे हम वन, सॉरी हमें लूप चलाना है हंड्रेड से, तो हंड्रेड कॉमा पूरा टू हंड्रेड तक चलाना है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे टू हंड्रेड और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, कॉलन साइन लगा देंगे। अब उसने बोला है कि आपको सम करना है, तो सम करने के लिए हमें एक वेरिएबल चाहिए, तो एस इक्वल ज़ीरो हम लोग वेरिएबल लेंगे। उसने बोला है कि सम आपको उन्हीं का करना है जो नंबर एट से डिविजिबल हो, तो इसके लिए हम लोग इफ़ में लिखेंगे if I modulus eight equal equal zero, तो I modulus eight equal equal zero bracket close, यहाँ पे कॉलन साइन, और हम एंटर करेंगे तो I modulus eight equal equal zero. तो इसमें क्या होगा, ये कंडीशन तभी ट्रू होगी जब आई एट से डिविजिबल हो। अब हमें क्या करना है, इन सभी का सम करना है। तो सम करने के लिए हम लोग यहाँ पे लिख देंगे S is equal to S plus I. अब ये हमने क्यों किया, तो इससे पहले वाली सीरीज़ में हमने इसको डिटेल में समझाया है, तो प्लीज़ आप वो वाली सीरीज़ जाके चेकआउट करें और उसको देखें, तो आपको यहाँ पर बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। ओके, तो अब हम लोग क्या करेंगे, जब ये लूप चलेगा तो वो एट वन से लेके हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड तक के वो सारे नंबर्स जो एट से डिविजिबल हैं उनको यहाँ पर ऐड कर देगा। हमारा एक आंसर आने वाला है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, जो प्रिंट स्टेटमेंट है उसको लूप के बाहर रख देंगे। तो हमने यहाँ पे लगा दिया प्रिंट और ब्रैकेट में लिख दिया एस। तो अब हम इसको रन करके देखेंगे। हम लोगों ने एफ फाइव प्रेस किया, हम जैसे ही एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पर नंबर मिल रहा है हमें वन सेवन सेवन सिक्स। तो ये एक नंबर है जो कि हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड के बीच के उन सारे नंबर्स का एडिशन है जो कि एट से डिविजिबल है। तो इस तरीके से हमें हमारा आउटपुट मिल चुका है। ये क्वेश्चन नंबर फोर है और ये बहुत ही आसान है, आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें कैसे क्वेश्चंस को देख करके समझ के उसे सॉल्व करना होता है। ओके, तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन को भी हम हटा देते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है program to print numbers and print the all factors of a number. Example example ये है कि अगर यूज़र ने सिक्स डाला तो उसके सारे फैक्टर्स आएंगे वन टू थ्री सिक्स, और ये काम आपको For Loop का यूज़ करके करना है। तो क्वेश्चन ये है कि हमें यूज़र एक नंबर इनपुट करेगा, आपको उस नंबर के सारे फैक्टर्स को डिस्प्ले करना है। तो फैक्टर्स क्या होते हैं, जैसे कि सिक्स एग्जाम्पल है तो इसके फैक्टर हैं वन टू थ्री सिक्स। तो इसके फैक्टर क्यों हैं, क्योंकि फैक्टर वो होता है जो वन से लेके उस नंबर तक जो नंबर यूज़र ने डाला है, तो वन से लेके उस नंबर तक जो जो नंबर उस नंबर को डिवाइड करेगा तो वो उस नंबर का फैक्टर होगा और उसे डिस्प्ले होना चाहिए।
तो हम लोग देखते हैं इस प्रोग्राम को कैसे बनाएंगे। तो इस क्वेश्चन में हमें एक बात समझ में आती है कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा और वो लूप कहाँ से कहाँ तक चलेगा। तो उस लूप को हम चलाएंगे वन से लेके उस नंबर तक, क्योंकि वन से लेके उस नंबर तक के सारे नंबरों से हमें उस नंबर को डिवाइड करा के देखना पड़ेगा। सो हम लूप चलाते हैं फॉर I in range और उसके ब्रैकेट में लिखते हैं वन से लेके एन तक। चूँकि आपको पता है एक एक्स्ट्रा चलाना पड़ता है, सो हम एन प्लस वन चलाने वाले हैं। तो ये तो हमारा लूप चल गया। अब उसने बोला है कि आपको एन का हमें यहाँ पे इनपुट भी लेना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे एन का इनपुट भी लेते हैं, एन इक्वल इंट ब्रैकेट में इनपुट, और यहाँ पे हम लिखते हैं एक message enter a number, enter a number, कुछ इस तरीके से। तो हमने एन का इनपुट ले लिया, एक लूप चला दिया वन से लेके एन प्लस वन तक। अब हमें क्या करना है, वन से लेके एन तक के वो चीज़ें डिस्प्ले करनी है जो उस एन का फैक्टर है। तो फैक्टर का मतलब होता है जो नंबर उस नंबर को डिवाइड करे तो उसको फैक्टर बोलते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमें बार बार ये चेक करना पड़ेगा कि कौन सा कौन सा नंबर है जो उस एन को डिवाइड कर रहा है। तो इसको लिखने के लिए हम लोग इफ़ लिखेंगे, इसके ब्रैकेट में एक कंडीशन लगाएंगे, n modulus i equal equal zero. तो n modulus i equal equal zero, इससे क्या होगा, जब ये लूप चलेगा तो आई की वैल्यू पहले वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव होगी और वो इस जगह पे बैठेगी और वो नंबर्स वन टू थ्री फोर फाइव बार बार एन को डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो जब कोई नंबर एन को पूरा पूरा डिवाइड करेगा और उसका जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो आएगा, तब ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। तो ऐसे आई जो एन को डिवाइड कर पा रहे हैं तो वो सारे आई उस नंबर के फैक्टर हैं, तो उन सबको डिस्प्ले होना चाहिए। तो ऐसा करने के लिए हमें प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा और उसके अंदर हम लिख देंगे आई, क्योंकि आई वो है जिसने उस एन को डिवाइड किया है, तो वो उसका फैक्टर हुआ और उसे डिस्प्ले होना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से अब अगर इस प्रोग्राम को हम रन करेंगे तो एफ आई प्रेस करेंगे, जैसे ही एंटर करेंगे तो बोल रहा है एंटर अ नंबर। तो हम यहाँ पे कोई नंबर देंगे, जैसे कि अभी सिक्स ही देते हैं, तो हमने सिक्स लिखा और जैसे ही एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि सिक्स के होने वाले सारे फैक्टर यानी कि one two three six display हो चुके हैं। तो इस तरीके से हमारे नंबर्स के फैक्टर आ गए। अगर आ, हमें कोई दूसरा नंबर देना हो तो जैसे कि हमने एफ आई प्रेस किया, यहाँ पर हम कोई दूसरा नंबर देते हैं, जैसे कि हमने दिया तो नंबर दिया हमने फिफ्टीन, तो हम जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पे आ रहा है वन थ्री फाइव फिफ्टीन, क्योंकि फिफ्टीन के ये सब फैक्टर हैं। तो इस तरीके से हमारे क्वेश्चंस का जो है वो आंसर हमें मिल रहा है और हम पाँचवें क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाए। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमने एक से लेके पाँच तक के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया बहुत ही आसान तरीके से। तो आशा करता हूँ आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ चुके होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब के तब तक के लिए जय हिंद।